कौन लगा सकता है उनके कद का अंदाजा वो आसमान है और सर जुकाई बैठे हैं। आचारे श्री विध्या सागर जी महराज पर लिखना एक बड़ा ही कठिन काम है। क्योंकि किसी सक्षियत पर तो लिखा जा सकता है लेकिन जो सक्षियत खुदी ईश्वर के नुमाइंदे के रूप में पूरे जहां में पूजी जाती हो उस पर लिखना बेहधी कठिन काम है। पूछ आओ तुम हिम गिरियों से तुम से उचा कौन है। सागर की लहरों से पूछो तुम समूचा कौन है। ओ चिडिया उड़ने वाली किसके नारे ढोती हो। चलने वाली तेज हवाएं किसकी महीमा बोती हो। बागों में माली मालाएं किसकी मालाएं पिरोता है। जल्दी उठने वाला सूरज किसकी राह संचोता है। उत्तर में गंगा से पूछो दक्षिन में कृष्णा से पश्चिम में चंबल से पूछो पूरब में ब्रह्मा से अटक से लेकर कटक तक पूछो काश्मीर से कन्या तक पूछो हिंद महासागर से कंचन जंगा तक। घूम याओ तुम ये जग सारा फिर तुम को ये मुकाम मिलेगा इस दुनिया में सबसे उचा विध्या सागर नाम मिलेगा इस दुनिया में सबसे उचा विध्या सागर नाम मिलेगा विध्या सागर नाम नहीं है अम्रत्व की निशानी है कहीं नहीं देखी जा सकने वाली एक कहानी है कहीं नहीं देखी जा सकने वाली एक कहानी है शब्द छापदो इतिहासों में कवीता और किताबों में कह दो बड़े बड़े ग्रंथों से गीता और कुरानों से विध्या गुरू की गौरव गाथा ब्रह्मा भी नहीं लिख सकता है इतिहासों के पन्नों से ये नाम नहीं मिट सकता है अब अंत में मैं अचारेश्री के चन्नों में कुछ पंक्तियां समर्पित करना चाहूंगी सागर जहां मिठास बाट दे सच्मुच बात अनूठी है उसमें भी खारापन ढूंडे उसकी किस्मत रूठी है जिनके सैयम और नियम ने संथ शिरोमनी बना दिया उनकी पीछी के आगे दुनिया की दौलत जूटी है जैजेंद